नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विनय और स्वागत करता हूं वीडियो नंबर 44 में। दोस्तों वीडियो नंबर 44 सब एरे सम इक्वल्स के, इसे मिलता जुलता प्रॉब्लम हमने पहले भी सॉल्व करके रखा है। अगर आपको याद हो वहाँ पे लॉन्गेस्ट सब एरे सम निकालना था, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, यस, वहाँ पे लॉन्गेस्ट सब एरे सम निकालना था। तो वहाँ पे लेंथ आपको बताना था उस सब एरे का जो कि सबसे बड़ा है और उसका सम क्या है, के है। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है, यहाँ पे काउंटिंग करनी है कि ऐसे कितने सब एरे प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा डिफरेंस है इस क्वेश्चन में, लेकिन आइडिया जो है लगभग लगभग वही यूज़ करूंगा मैं जो पहले यूज़ किया हूँ। देखो, given an array of integer nums and integer k, return करना है the total number of sub array जिसका सम क्या है, के है, ओके। और सब एरे जो है कंटिगियस होंगे, यहाँ पे पिछली बार रैंडमली ऑर्डर में थे, यहाँ पे कंटिगियस ऑर्डर में होंगे, ठीक है, ओके, that is fine. अब इसको ना अपन समझने की कोशिश करते हैं, इसका पहले लॉजिक को डिकोड करने की कोशिश करते हैं। तो इसका नाम है सब एरे सम इक्वल्स के, ठीक, ओके। अब देखो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक एग्जांपल को ट्रेस आउट मारते हैं, वन टू थ्री ले लेता हूँ मैं। देखो आपको क्योंकि सब एरे निकालना है, मैं आपसे सिर्फ एक ही सवाल पूछूंगा। देखो, और के का वैल्यू लेट से यहाँ पे थ्री है, थ्री अपने को सम लाना है। अगर थ्री यहाँ पे सम अपने को लाना है तो देखो आप देख के बताओ पहले कि क्या क्या सब एरे बन सकता है। भाई देख के समझ में आ रहा है, एक तो वन टू हो सकता है और एक सब एरे हो सकता है थ्री जिस पे सम थ्री मिलेगा। दो अपने को मिला, इसलिए काउंटिंग आपको टू रिटर्न करना है। तो काउंट रिटर्न करना है तो इनिशियली मैं यहाँ पे काउंट नाम का एक डब्बा पकड़ लेता हूँ जिसको इनिशियली ज़ीरो कर देता हूँ। इस काउंटिंग को मैं तभी बढ़ाऊंगा जब मुझे जो सम है वो थ्री मिलेगा, ठीक, ओके। अब सम मुझे थ्री कब कब मिलेगा ये कैसे पता चलेगा? देखो बड़ा सिंपल है। आप क्या करो, एक ना आ, एक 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 करंट सम नाम का एक डब्बा पकड़ लो पहले तो। मैं क्योंकि मुझे लगातार सम निकालते रहना पड़ेगा, ठीक है, शुरू से लास्ट तक के, करंट सम नाम का एक डब्बा पकड़ लो और एक सम मैप पकड़ लो, और सम मैप में ना एक रेफरेंस वैल्यू डाल दो, ज़ीरो वन मैंने डाल दिया। इस चीज़ का मतलब क्या है दोस्त, मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे जो की है वो क्या है, current sum, current underscore sum, ठीक है। और ये करंट सम जो है, जैसे ज़ीरो, अभी मेरा करंट सम कितना है, ज़ीरो है, और वन क्या है, इसका फ्रीक्वेंसी, ज़ीरो वाला सम कितनी बार आया है। तो आप खुद से सोच के देखो, अभी करंट सम है मेरा ज़ीरो, उसका फ्रीक्वेंसी कितना है, उसका फ्रीक्वेंसी वन, मतलब करंट सम ज़ीरो सिर्फ एक ही बार अपने को मिलेगा। अब दूसरी बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ध्यान से सुनना। अगर मैं अब मुझे मान लो किसी एक पॉइंट पे, जैसे लेट से किसी एक पॉइंट पे मुझे करंट सम मिलता है थ्री, करंट अंडरस्कोर सम किसी पॉइंट पे मुझे अगर करंट सम मिल गया थ्री, तो अगर मैं थ्री को के के साथ अगर मैं माइनस करता हूँ, के अभी मेरा क्या है थ्री है, तो अगर मैं माइनस करता हूँ तो मेरे को करंट सम अगेन क्या हो जाएगा, क्या ज़ीरो हो जाएगा क्या? हाँ, अगर ज़ीरो होगा तो मैं अपने रेफरेंस वैल्यू को देखूंगा कि अरे भाई ये तो ज़ीरो हो गया, इसका मतलब हंड्रेड एंड वन परसेंट जहाँ से मैं चला था वहाँ तक के मुझे एक, एक ऐसा जगह पे सम मिल रहा है ज़ीरो, इसका मतलब वो एक सब एरे बना रहा है। बोलने का मतलब आप समझ रहे होगे। मतलब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे ज़ीरो लिखा, ज़ीरो मेरा करंट सम है, ठीक है, ज़ीरो मेरा करंट सम था और करंट सम ये जो इसका फ्रीक्वेंसी है ये वन है, ठीक है, ये एक ही बार मुझे करंट सम मिला है। अब अगर मुझे फिर से एक बार करंट सम ज़ीरो मिल गया, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यही होता है कि आपको एक सब एरे मिल चुका है। तो एक सब एरे मिलेगा तो उस केस में, सिर्फ इस वाले केस में आपको काउंट को क्या करना है, इंक्रीज करना है। ज़ीरो था, ज़ीरो से वन हो गया, ठीक। अगली बार में किसी एक दूसरे पॉइंट पे अगेन जब आप आओगे, अब अगेन आपको अगर करंट सम थ्री मिलता है तो अगर माइनस करोगे के के साथ तो क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। अब ज़ीरो आएगा तो ज़ीरो करंट सम देखो पहली बार में एक बार में मिला तो ये टू हो जाता, अब अगेन मिलेगा तो ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। लेकिन काउंट मैं तभी बढ़ाऊंगा जब मुझे करंट सम माइनस के क्या हो, ज़ीरो मिले। ये आप आइडिया समझ पाए, ठीक है। अब उसके बाद फिर अपन आगे बढ़ते हैं और अब इसका अच्छे से लॉजिक लिखने की कोशिश करते हैं कि मैं क्या करने वाला हूँ। आप समझ रहे होगे, अभी आप समझ जाओगे, पूरा समझ जाओगे। देखो ये यहाँ तक के तो आप समझ गए होगे। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं एक लूप दौड़ाता हूँ, फॉर नम इन नम्स, मैं इस एरे पे एक दौड़ लगा देता हूँ और current underscore sum, current underscore sum के अंदर में मुझे सम चाहिए तो मैं लगातार इसको प्लस करके आ, सम बनाता हूँ, ठीक है। पहला एलिमेंट आ रहा है तो मैं यहाँ पे प्लस करूँगा उसको, करंट सम मुझे मिल जाएगा। अब मैं वही चीज़ चेक करूँगा, if current underscore sum, current underscore sum जो है माइनस के, ये करने से क्या ये प्रेजेंट है क्या इन सम मैप, सम मैप अगर प्रेजेंट है, मतलब आप जब इसको माइनस करोगे अगर वो प्रेजेंट होता है सिर्फ उस केस में आप काउंट को क्या करो, इंक्रीज करो। Count plus is equal to आप क्या लिख सकते हो, सम मैप, सम मैप और यही वाला इंडेक्स ये, ठीक है। ये आपको क्या करना है, जैसा कि मैंने आपको बताया, करंट अंडरस्कोर सम माइनस के, यही मैं अपने की को बनाया हूँ, तो ये की पे मैं काउंट को डाल रहा हूँ एज अ वैल्यू, ठीक। उसके अलावा नहीं तो अगर हो सकता है भाई प्रेजेंट ना हो, करंट सम माइनस के प्रेजेंट नहीं है तो नहीं है प्रेजेंट तो कोई दिक्कत नहीं, उसको एज it is डाल दो, ठीक है। तो उसमें भी दो केस बन सकते हैं, उसमें क्या बन सकता है, आपका जो करंट सम है, इसको हटा दो, आपका करंट अंडरस्कोर सम है वो पहले से ही प्रेजेंट है सम अंडरस्कोर मैप में, मतलब वो ज़ीरो तो नहीं आया, अब ज़ीरो नहीं आया मतलब जो आपका सम है वो प्रेजेंट नहीं था, आ, तो उस केस में मान लो कुछ और सम आ गया, तो कुछ और सम अगर वो रहता है तो उस केस में अगर वो आपको मिल जाता है तो उसका काउंट बढ़ा दो, current sum map, current sum उसका इंडेक्स होगा, इंडेक्स को भी करंट सम ही बना रहे, इसको आप इंक्रीज कर दो अगर एग्जिस्टिंग है, अगर एग्जिस्टिंग नहीं है तो उस केस में उसको वन कर दो। सम मैप में sum map current sum current, ये फर्स्ट वाले केस में ही होगा और ये वन, ठीक है। तो अब इसको ट्रेस आउट करके देखते हैं और लास्ट में रिटर्न कर दोगे काउंट, रिटर्न काउंट। अब इसको ट्रेस आउट करके देखते हैं। देखो सबसे पहले मेरा वैल्यू क्या आ रहा है, वन आया, ओके। करंट सम निकाल लो, करंट अंडरस्कोर सम कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, अब इनिशियली जीरो है, zero plus one will be what, one. अब इस वन को माइनस करो के के साथ, के is what three, तो ये माइनस टू, माइनस टू क्या मेरा प्रेजेंट है मैप में, मैप कहीं पे बना लो, यहाँ पे मैं मैप बना देता हूँ, ये यहाँ पे मैप मेरा बन गया है, इनिशियली वहाँ पे ज़ीरो और वन प्रेजेंट है। ये देखो ये माइनस टू प्रेजेंट है क्या यहाँ पे, नहीं है प्रेजेंट, नहीं है प्रेजेंट तो कोई दिक्कत नहीं। आप क्या करोगे, आप इस मैप के अंदर में ये ज़ीरो वन था, अब अगला वाला करंट सम क्या है वन, तो वन और इसका वैल्यू कितना आप डाल दोगे, अब वैल्यू वन डाल दोगे। क्या क्यों डाले अपन, किस वाले कंडीशन से, इस वाले कंडीशन से। ये करंट सम नहीं है तो वैल्यू पहली बार में क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ये हो गया वन, ओके। मतलब अभी तक के अपने को वो सब एरे नहीं मिला है। अब अगली बार में नेक्स्ट इटरेशन में एलिमेंट आ रहा है टू, करंट सम कितना हो जाएगा, करंट सम इन्हीं पहले था वन, अभी one plus two will be what three, ठीक है, पहले वन था अब वन प्लस टू हो जाएगा थ्री हो गया। अब अगेन चेक करो, थ्री माइनस थ्री हो जाएगा ज़ीरो। क्या ज़ीरो प्रेजेंट है क्या आपके मैप में? हाँ प्रेजेंट है। तो इसका मतलब आप समझ जाओ कि आपको एक एरे मिल चुका है। तो काउंटिंग आप बढ़ा दो, काउंट का वैल्यू ये ज़ीरो से बढ़ के हो गया वन, ठीक, ओके। अब उसके बाद फिर यहाँ पे अगेन चेक कर लें कंडीशन, करंट सम जो है आपका, क्या ये जो करंट सम है ये प्रेजेंट है क्या इसके अंदर? नहीं है प्रेजेंट तो कोई बात नहीं, आप इसको डाल दो ज़ीरो वन वन वन। अब करंट सम थ्री वो भी एक बार मुझे मिल गया है, ठीक, ओके। अब उसके बाद फिर अगली बार में एलिमेंट आ रहा है थ्री, तो करंट सम जो है, करंट सम अब कितना हो जाएगा, करंट अंडरस्कोर सम वो हो जाएगा three plus three will be what, six. अब माइनस करो इस करंट सम को के के साथ, कितना हो जाएगा, ये हो गया थ्री। अब थ्री क्या प्रेजेंट है क्या मेरे इस इसमें? हाँ प्रेजेंट है। अगर प्रेजेंट होता है तो अगेन मुझे क्या पता चल गया कि भाई थ्री सम जो है, मतलब यहाँ पे आ, सम जो है मेरे मेरे पास थ्री प्रेजेंट है मेरे डिक्शनरी में, इसका मतलब डेफिनेटली मेरे पास एक और एरे मुझे मिल गया है जिसका सम क्या है, थ्री है। तो उस केस में आपको काउंट को एक और बार इंक्रीज कर देना है। तो इंक्रीज मैंने इसको कर दिया, एक तो इसको आप इंक्रीज करोगे और दूसरा काउंट का वैल्यू को इंक्रीज करोगे। तो ये वन था और वन से अब हो जाएगा वैल्यू टू। तो यहाँ पे करंट सम जीरो एक ही है, करंट सम वन एक ही है, करंट सम थ्री दो बार मुझे मिल गया है। तो इस तरीके से इसका मैं काउंट यहाँ पे लास्ट में रिटर्न कर दूंगा। That is it, यही था, लगभग लगभग वही आइडिया अपन यूज़ किए हैं जो पहले यूज़ किए थे, बस थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस है, आप समझ गए होंगे। काउंट की वैल्यू ज़ीरो और करंट सम ले लेते हैं अपन, current underscore sum is equal to zero और सम मैप ले लेते हैं, sum map is equal to initially इसके अंदर ज़ीरो और वन रेफरेंस के लिए यहाँ पे डाल देते हैं। For num in nums current underscore sum plus is equal to num, लगातार करंट सम को पकड़ो और current underscore sum minus के अगर प्रेजेंट है आपके सम अंडरस्कोर मैप में, अगर प्रेजेंट होता है तो काउंट का value count plus is equal to sum underscore map के अंदर में उस इंडेक्स को डाल दो, current underscore sum minus के, ये इंडेक्स है राइट, ओके। अब उसके बाद फिर आ, दो केस बनते हैं, if current sum in sum underscore map, current sum अगर प्रेजेंट है तो उस केस में आपको क्या करना है, sum underscore map of current underscore sum जो है वो इंडेक्स है, इसमें एक बढ़ा दो अगर प्रेजेंट है तो, अगर प्रेजेंट नहीं है तो उस केस में else sum underscore map of current underscore sum इसको वन कर दो, ये फर्स्ट वाले केस के लिए। और लास्ट में लूप से निकलते हुए रिटर्न कर दो काउंट को, हो गया।
यस, ये सॉल्व हो गया है, इसको सबमिट कर देते हैं। ओके, तो हमारा सॉल्यूशन जो है एक्सेप्ट हो गया है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे एरे के सारे के सारे मीडियम प्रॉब्लम भी सॉल्व कर लिए हैं। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.